हेलो फ्रेंट्स ये एक LED ट्यूब है अभी कि समय में जो नया नया LED ट्यूब आ रहा है पलास्थिका वो यही ट्यूब है और क्रॉंप्टुन कंपनी का है और इसके उपर लिखा गया है 220 वोल्ट AC सप्लाई 50 हर्ज याने कि घर में जो सप्लाई आता है 220 वोल्ट 50 हर्ज वाल बार उपन करके देखा उसमें कोई भी सर्किट नहीं था तो इसके अंदर जो LED बल्ब लगा हुआ है वह साथ इस तरह का से स्रीज करके लगा लगा हुआ होगा कि उस पर वो ड्रेक्ट टूट्य वोल्ट पर यह वर्क करता होगा या फिर इसके अंदर कोई और सर्किट आप यह थोड़ा सा निकला अब नहीं निकला याने कि इसका जो दूसरा इंड है उस साइट से भी वायर निकला हुआ है और वो दूसरे पीन में कोनेक्टेड है तो चलिए मैं इस साइट से भी से ओपन करके मैं आपको दिखाता हूँ इसके अंदर क्या क्या चीज है या एलेडी बल्ब टोटल एलेडी बल्ब है या फिर इसके अंदर को सरकीट भी है इसका इंड पॉइंट अभर है वो फिक्स किया हुआ है किसी चीज से चिपकाया हुआ इसलिए यह नहीं उखर रहा था इसलिए मैं इसे काटके आपको दिखा रहा हूँ यह ठीक से नहीं कट पर यहां पर आप देख सकते हैं इसमें टोटल तीन वायर है और इसकी इसी के अंदर छोटा सा सरकीट है हमारे घरों जे 220 का सप्लाय आता है उसे यह कोनवर्ट कर देता है जितने वोल्ट पर यह एलेडी बल्ब एलेडी ट्यूब चलता है यह कितने पर चलता है वह तो मु यह एक पतला सा मेटल पर लगा हुआ रहता है और इसके अंदर भी यह यह आप देख सकतो यह इस पर फिक्स रहता है इसमें इसलिए लगा रहता है कि जब यह जब यह जलता है एलेडी बल्ब तो हीट होता है इसके हीट को कम करने के लिए यह पतला सा इसके पीछे लगा ह जाता है इसके अंदर जितना भी LED बल्ब लगा हुआ हुआ है वह सारा सीरीज में लगा हुआ है और सर्किट के अंदर एक ट्रांसफर्मर्मर्ण है जैसा कि मुझे उपर से देख रहा है और एक आयर्स्टर टाप का कूछ छोटा सा और दो तिन रस्टर टाप का लागा हुआ है यह सही से मैं आपको नहीं दिखा पाउंगा यदी यह कभी ओपिन हो जेगा तो आपको दिखा घुँआ हो झाल झाल झाल